क्या रणवीर सिंह अपनी बिलविड वाइफ Deepika पादुकोण के का साथ दे पाएँगे? NCB के कड़े दौर में जब वो NCB के सवालों का सामना करेंगी जो वो चाहते थे, उन्होंने इसकी पेशकश की थी, ये खबर हमने आपको दिखाई। अब क्या NCB उनको परमिशन दे रही है Deepika के साथ जाने के लिए या Ranvir Deepika अकेले ही जाएँगी और Ranvir को सिर्फ टेलीविज़न पर देखना होगा? बताऊँगी आपको इस वीडियो में। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए। Deepika पादुकोण बुरी तरह से फंसी हैं डी और के की चैट में। के करिश्मा प्रकाश, डी Deepika Padukone. क्वान मीडिया से रिलेटेड होने की वजह से ड्रग के माल एक्सचेंज की बात अवेलेबल कराने की बात पर उनको NCB ने न्योता भेज दिया है समन के रूप में, जिसमें वो टाइम बाय करके कल हाजिर होने वाली हैं। रणवीर सिंह ने एक अर्जी लगाई थी कि उनकी वाइफ जो है घबरा जाती हैं, डर जाती हैं, पैनिक हो जाती हैं, इसलिए उनका उनके साथ रहना बेहद ज़रूरी है और वो चाहते हैं कि NCB उनको ये परमिशन दे कि वो NCB की प्रेमाइस में उसके दफ्तर तक जाएं, बल्कि वो जानते हैं कि लॉ अबाइडिंग सिविलियन के तौर पे कि वो वहाँ पर पूछताछ में उपलब्ध नहीं रह सकते, मौजूद नहीं रह सकते, लेकिन उनका साथ देने दफ्तर तक जा सकते हैं। अब इस पर NCB का क्या फैसला है? हालांकि इस तरह की का कोई प्रावधान नहीं है, लेकिन NCB सोर्सेज ने बताया कि रणवीर सिंह की ऐसी कोई भी रिक्वेस्ट ऑफिशियली उन तक नहीं आई है। यानी कहीं ना कहीं Ranvir ने क्या माहौल बनाने की कोशिश की या फिर किसी ने उनके नाम पर यूं ही खबर उड़ा दी थी, क्योंकि ऑफिशियली Ranvir की कोई भी रिक्वेस्ट NCB तक नहीं पहुंची है। यानी फ़िलहाल ये लगता है कि Deepika को अकेले ही जाना होगा या फिर रणवीर सिंह जाएंगे और जाकर के दरवाजे तक Deepika को छोड़ेंगे और वहाँ दरवाजे के बाहर उनके रुकने पे तो इनकार नहीं किया सकता और जाकर गाड़ी में बैठ जाएंगे और फिर Deepika को पिकअप, क्योंकि घंटों लग जाएंगे, फिर Deepika को पिकअप करने आएंगे, क्योंकि जो Ranvir Bangalore से गोवा बाय रोड जाकर के अपनी बीवी का हाथ पकड़ के आ सकता है तो वो NCB के दफ्तर जा ही सकता है। मगर जहाँ तक NCB की बात है, NCB ने साफ इनकार किया है कि Ranvir की ऐसी कोई भी अर्जी, एप्लीकेशन जिसमें वो ये गुजारिश कर रहे हैं, उनको मिली है। तो बने रहे आप मेरे साथ, लगातार खबरों का सिलसिला जारी है। मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त सरिता सिंह।